हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है अदर वीडियोस से। पॉसिबिलिटीज़ ये भी है जो आज हम टॉपिक ले रहे हैं, ये टॉपिक आपको अदर यूट्यूब चैनल पे देखने को नहीं मिलेंगे। बेसिकली हम लोग जो वर्क करते हैं हमारे चैनल पर वो करते हैं वैल्यूएशन के ऊपर। आपने देखा होगा हमारे मैक्सिमम जो स्टॉक्स है वो वैल्यूएशन के ऊपर ही होते हैं। जितने भी टाइप से वैल्यूएशन निकलती है हम उनके ऊपर अलग-अलग टाइप से अलग-अलग मेथड से उनकी वैल्यू निकालते हैं। जहां पे कौन सा सेलिंग जोन होता है, कौन सा बाइंग जोन होता है, क्या फेयर प्राइस होनी चाहिए, क्या टारगेट होना चाहिए, तो बेसिकली हम उसके ऊपर वर्क करते हैं। और अदर मैक्सिमम चैनल आपको दिखेंगे यूट्यूब पे वो न्यूज़ बेस्ड स्टॉक पे वर्क करते हैं। हम कभी भी न्यूज़ बेस्ड स्टॉक पे कभी भी वर्क नहीं करते हैं। बेसिकली आज का टॉपिक है जो कंजर्वेटिव स्टॉक्स होते हैं जिनकी ग्रोथ मॉडरेट होती है, यानी लाइक रिलायंस, टीसीएस, इन्फोसिस, हम इन शेयर को खरीदते हैं तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमारा 15, 16, 17% का सीएजीआर रिटर्न बनता है। अब ऐसी क्या स्ट्रेटेजी है इन्हीं शेयर को खरीदकर, लाइक टीसीएस, रिलायंस, इन्फोसिस, इन्हीं शेयर को खरीद के हम हमारा जो रिटर्न है वो 30, 35, 40% तक बना सकते हैं। जो सीएजीआर रिटर्न है उसको मैक्सिमम ले जा सकते हैं। तो ऐसी क्या स्ट्रेटेजी है आज मैं आपको वही बताने वाला हूं, जिसमें आपको भी समझ में आएगा जो ये नॉर्मल जो रिटर्न होता है उससे आप कई गुना ज़्यादा रिटर्न ईजिली बना सकते हैं। जिसमें इसमें जो बेसिकली जो होता है वो वर्क करता है पी, यानी पी की काफ़ी टाइप की रेंज होती है। अगर वो समझ में आ जाए हमें कि कैसे पी वर्क करता है, कैसे इसकी रेंज फाइंड करी जाती है और कैसे इनकी वैल्यू निकलती है, अपर साइड में कौन सा जो सेलिंग जोन होता है परफेक्ट और लोअर साइड में कौन सा बाइंग जोन होता है परफेक्ट, अगर ये पता चल जाए तो आप मैक्सिमम रिटर्न इन स्टॉक से बना सकते हैं। इवन 15-16% का सीएजीआर रिटर्न ये स्टॉक देते हैं और आप इजीली 30-35% का सीएजीआर रिटर्न बना सकते हैं। और इसके अंदर बेसिकली मतलब ये जो स्ट्रेटेजी होती है वो 95% वर्क करती है। मतलब मार्केट इन ये, ये जो इनका प्राइस टू अर्निंग होता है, जो इनकी वैल्यू निकालते हैं हम, चाहे वो लोअर साइड में हो या अपर साइड में हो, तो मार्केट इनको रेस्पेक्ट करता है, इसलिए ये स्ट्रेटेजी पास हो जाती है 95% केस में। 5% केस ऐसे होते हैं या तो स्टॉक में कोई न्यूज़ आ गई हो जिस कारण से जो रेंज होती है वो फेल हो जाती है, वो वर्क नहीं करती है। बट ऐसा हर स्टॉक में या हर बार नहीं होता है। तो इसमें बेसिकली क्या होता है, आ, सबसे पहले हम टीसीएस स्टॉक की बात करते हैं। जैसे हम क्या करेंगे, टीसीएस स्टॉक की जो नॉर्मल मार्केट में क्या रेंज होती है, मतलब पुरानी क्या रेंज है, न्यू रेंज क्या निकल के आई है, और जो बेयर और बुल मार्केट होता है उस केस में टीसीएस, इन्फोसिस या रिलायंस ऐसे स्टॉक्स की रेंज क्या निकल के आती है, आज हम वही डिस्कस करने वाले हैं। जिसमें आज मैं आपसे दो ही शेयर डिस्कस करूंगा, टीसीएस और इन्फोसिस। अगर आपको यह वीडियो पसंद आएगा तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, तो आगे हम ऐसे वीडियोस और लेके आएंगे इस टॉपिक के ऊपर। अभी फिलहाल इस टॉपिक के ऊपर ये पहला वीडियो है। अब इसमें क्या होगा, सबसे पहले हम टीसीएस की बात करते हैं। टीसीएस की यानी जब मार्केट अभी 2020 में क्रैश हुआ था, इससे पहले जो रेंज चलती थी नॉर्मल टीसीएस की वो चलती थी 18 और 30, ठीक है।
पी का मतलब होता है प्राइस टू अर्निंग, ठीक है। अब ये जो पी चलता था 18 में लो साइड में और हायर में 30 के साइड में, मतलब इसका मतलब ये हो गया कि कभी भी 28 30 के आसपास टीसीएस का प्राइस टू अर्निंग आता तो वहां पे एफआईआई डीआईआई की सेलिंग आना चालू हो जाती है, जो रिटेल इन्वेस्टर है बड़े उनकी सेलिंग आना चालू हो जाती। और 18-20 के आसपास स्टॉक आता तो वहां पे बाइंग आना चालू हो जाता। तो ये जो ये जो रेंज होती है ना, उसी में ये लोग वर्क करने लग जाते हैं। यहाँ पे सीएजीआर रिटर्न अलग अलग बनते हैं, वो मैं आपको अभी आगे बताऊंगा। अब इसमें फिलहाल ये क्रैश होने के बाद जो नई जो नई रेंज निकल के आ रही है टीसीएस की, वो आ रही है 30 से 42, यानी जो ओल्ड रेंज है, जो पिछले 10 सालों से रेंज चल रही थी 18 से 30 की पी की, वो क्रॉस कर चुका है टीसीएस। यानी अब ये शेयर नई रेंज में आ चुका है, मतलब 30, जो ये 30 का हायर साइड था उसको ब्रेकआउट करके 42 तक इसने हायर पी बना लिया है, जबकि ये एक कंजर्वेटिव स्टॉक है, मॉडरेट स्टॉक है। तो ये जो रेंज होती है ये काफी ज्यादा रेस्पेक्ट करते हैं। अब पॉसिबिलिटीज यही है, जो ओल्ड रेंज थी, यानी जो 2020 से पहले वाली जो ओल्ड रेंज थी, उन रेंज में स्टॉक की पॉसिबिलिटी जाने की संभावना काफी कम है। अभी ये जो नई रेंज आई है इसी में स्टॉक ट्रेड करने चाहिए। अब इसमें जो नई रेंज है टीसीएस की वो 30 से 42 हो चुकी है। अब इसमें इसके बाद जो नेक्स्ट रेंज आती है, बेयर और बुल मार्केट की जो रेंज निकल के आती है वो नीचे में आती है 20 में और अपसाइड में आती है 40 42 की। तो ये बेयर और बुल मार्केट वाली रेंज हो गई। अभी फिलहाल टीसीएस की जो करंट रेंज चल रही है, करंट प्राइस टू अर्निंग जो चल रहा है वो चल रहा है 40 का, यानी अभी जो चल रहा है वो बुल मार्केट ही चल रहा है और जो रेंज भी चल रही है ना वो हायर साइड में ही चल रही है बुल मार्केट वाली। अब इसमें क्या करना है, जैसे अब इसमें मैं आपको वैल्यू निकाल के बताता हूँ। करंट ईपीएस कंपनी का चल रहा है अभी 99 रुपीस के अप्रॉक्स और ये जो करंट पी है वो 40 के अप्रॉक्स, इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं तो वैल्यू निकल के आती है तीन हजार नौ सौ पचास साठ रुपए के आसपास, जो अभी चल भी रही है मार्केट के अंदर। अब इसमें एफ आई ट्वेंटी टू तक हम इसकी वैल्यू निकालते हैं एक बार कि एफ आई ट्वेंटी टू तक इसकी वैल्यू क्या हो सकती है। अब इसके अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे एफ आई ट्वेंटी टू में क्वार्टर फोर, क्वार्टर फोर में जो ईपीएस है टीसीएस का वो लगभग हो जाता है वन हंड्रेड सेवन रुपीज का। मतलब आप एफ आई ट्वेंटी टू तक का रेट निकाल लें पहले ही। जैसे मैं F I twenty two quarter four तक का रेट निकाल लेता हूं कि ईपीएस की वैल्यू एक्सपेक्टेड या प्रोजेक्टेड ईपीएस वो कितना हो सकता है, तो इसमें निकल के आता है 107 का। अब 107 का ये रेंज निकल के आ गया है, मतलब अब ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि टीसीएस की वैल्यू कहां तक जा सकती है अपर साइड में और कहां तक जा सकती है लोअर साइड में। ये हम निकालेंगे नॉर्मल रेंज, यानी अभी बुल मार्केट वाली रेंज चल रही है, जो नॉर्मल रेंज, जो न्यू वाली रेंज आई है नॉर्मल, मतलब 30 से 42, तो इसमें जो अप साइड वाली रेंज है यानी 40 42 वाली रेंज है वो बुल मार्केट की ही रेंज है, ये ध्यान रखना। तो इसमें क्या होता है, कभी भी अगर नॉर्मल मार्केट होता है 6 महीने बाद या 8 महीने बाद, ठीक है, अभी बुल मार्केट है, हो सकता है कि ये जो रेंज है ये हायर साइड पे ही वर्क करे, मतलब ज़्यादा डिफरेंस ना नजर आए, पर जैसे ही मार्केट नॉर्मल होना चालू हो जाएगा तो ये जो रेंज है इनको मार्केट रेस्पेक्ट करने लग जाएगा। मतलब ये जो रेंज बताई है यहाँ पे 100% मार्केट आता है, ऐसा हम पास्ट में 10 साल का डाटा भी देखते हैं तो ये हरदम हुआ है और इसी टाइप से हम वर्क करते हैं और इसी टाइप से हम वर्क करते हैं तो सी ए जी आर रिटर्न हमारा 20-25% का ज़्यादा बन जाता है। ये आपको अभी मैं दिखा देता हूँ कैसे।
अब जो ये नॉर्मल रेंज आई है 30 से 42, अब इसमें क्या करेंगे, जो 107 का जो ईपीएस निकल के आ रहा है टीसीएस का, उसको हम 42 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हायर साइड में मतलब F I twenty two March quarter तक इसकी वैल्यू हो सकती है करीब करीब 4494, मतलब चार हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये, यानी 4500, यानी 4500 के आसपास ये रेट चल जाएगी F I twenty two March तक। अब इसमें मान लो नॉर्मल मार्केट है और किसी भी कारण से अगर मार्केट में करेक्शन आता है 5-10% का, तो ये जो पी है वो जो ये इसकी रेंज आ रही है नीचे लोअर में 30, तो ये 30 के अराउंड मतलब बाइंग लेवल चालू हो जाएगा। हो सकता है 30 पे ना आए, उससे पहले चालू हो जाए, तो यहाँ पे 32 33 के पी के आसपास बाइंग बहुत स्ट्रांग आना चालू हो जाती है। तो ऐसा जरूरी नहीं कि 30 तक आए, उससे ऊपर भी मतलब एक दो पॉइंट ऊपर भी बाइंग आना चालू हो जाती है। मतलब आप ये मान सकते हैं 32 33 is a perfect level to buy. अब इसमें 32 का लेवल आप मान लेते हैं, 32 के आसपास अगर बाय करते हैं, मार्केट में करेक्शन आता है, तो 32 मल्टीप्लाई 107 जो ईपीएस है एफ आई ट्वेंटी टू का, जहां वो पूरा होगा, तो इसकी वैल्यू निकल के आती है तीन हज़ार चार सौ चौबीस रुपए। अब ये जो रेंज बन गई शेयर की, मतलब आज से लेकर या एफ आई ट्वेंटी टू मान लेते हैं, जो F I twenty two quarter four तक जो शेयर की रेंज बन गई है वो बन गई है नीचे में तीन हज़ार चार सौ रुपये और ऊपर में चार हज़ार पाँच सौ रुपये, तो ये रेंज बन गई है। अब इस पर क्या होता है, जैसे हम कभी भी शेयर को परचेस करते हैं तो अगर हम हायर वैल्यू पे परचेस करते हैं, मान लेते हैं हमने हमें एक, एक हमें मालूम है टीसीएस एक कंसिस्टेंट कंपाउंडर है, हम किसी भी रेट पे शेयर को खरीदते हैं तो साल भर बाद हमारा पैसा बनना ही बनना है, ऐसी पॉसिबिलिटीज ज़्यादा नजर आती है। या अगर आपके पास होल्डिंग में पड़े हैं शेयर तो उनको तो नहीं छेड़ना चाहिए, मतलब होल्डिंग में है तो उनको तो एज इट इज़ ऐसे कैसे रखें। बाकी आप पोजिशनल ट्रेड करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि भाई सेफ स्टॉक में, क्योंकि जो ऊट पटांग स्टॉक होते हैं जिनमें ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा होती है, मतलब जो मार्केट जो जो पी होता है उनका रेस्पेक्ट नहीं करता मार्केट भी, कभी बहुत ज़्यादा चल जाती है कभी बहुत डाउन चल जाती है, तो उनमें क्या होता है रिस्क ज़्यादा होता है और उनमें पैसा बनने में तो काफ़ी ज़्यादा बन जाए और लूज होने में काफ़ी ज़्यादा लूज भी होता है। तो इसलिए ऐसे स्टॉक से दूर रहने की बजाय, मतलब ऐसे स्टॉक से आप दूर रहें और इन स्टॉक्स जैसे लाइक टीसीएस, Reliance, Infosys, Wipro, ठीक है, Pidilite, Asian paint, Berger paint, तो इनकी जो रेंज होती है ना वो काफ़ी परफेक्ट होती है, मतलब इनको मार्केट वैल्यू करता है। अब इसमें जो रेंज निकल के आई है ना चौंतीस सौ से लेकर पैंतालीस सौ, तो इसमें क्या होता है पोजिशनल ट्रेड में जो लोअर वाली रेंज है, यानी लोअर जो पी के आसपास जो रेंज निकल के आती है वहां पे हरदम शेयर को बाइंग कर लेनी है और जो हायर वाला है वहां पे सेलिंग कर लेनी है। अब इसमें जो हायर और लोअर जो वैल्यू निकल के आ रही है चौंतीस सौ से पैंतालीस सौ, उसके बीच में आता है ट्वेंटी फोर परसेंट का डिफरेंस, यानी एक आदमी पैंतालीस सौ रुपये की रेट पे ले रहा है और एक आदमी वेट कर कर पेशेंस के साथ वो चौंतीस सौ पैंतीस सौ का वेट कर रहा है, यानी लोअर पी का वेट कर रहा है, और लोअर पी पे अगर स्टॉक आता है वहां पे लेता है तो, और हायर पी मतलब जो पैंतालीस सौ रुपये है वहां तो स्टॉक जाना ही है और वहां पे वो सेलिंग करेगा या उससे ऊपर भी जाता है, तो ये जो डिफरेंस है ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव परसेंट का डिफरेंस है वो एक्स्ट्रा उसको मिल जाता है। तो ये एक अलग से बेनिफिट होता है ऐसे शेयर्स के अंदर। अब इसमें क्या होता है कि आप है ना दस पंद्रह स्क्रिप्ट पकड़ लो ऐसी बढ़िया बढ़िया, जैसे एशियन पेंट पकड़ लो, बर्जर पेंट पकड़ लो, पिडिलाइट, ठीक है, और ये Infosys, T C S, Wipro, S C L technology, ऐसे जो भी दस पंद्रह स्टॉक्स को पकड़ लो अच्छे अच्छे कंपनीज के, अब उसमें क्या होता है, कोई ना कोई स्टॉक ऐसा होगा ही, ठीक है, जो आपको लोअर पी और हायर पी, मतलब कोई कोई शेयर अगर हायर पी पे है तो उसको एक बार ड्रॉप कर दो, उसमें घुसने की जरूरत नहीं है। पर अगर कोई शेयर लोअर पी होती है, पहले आप रेंज फाइंड कर लो कि क्या रेंज निकल के आती है पी की नॉर्मल। तो पी की अगर रेंज पता चल जाएगी ना कि हाँ ये ये जो रेंज आ रही है नीचे में, रिसेंटली जो रेंज आ रही है, जो नई रेंज बनाई है, नई रेंज में लोअर में कहाँ आ रही है और अपर में कहाँ आ रही है, तो लोअर वाली रेंज के आसपास कभी भी आपको कोई शेयर मिले जो आपने दस पंद्रह स्टॉक छाट रखे हैं तो तुरंत उनमें बाइंग कर लो। तो इससे क्या होगा, C A G R return automatically आपका 20 से 25% का डिफरेंस आ जाएगा। ऐसे ही सेकंड शेयर की बात करते हैं। सेकंड शेयर का नेम है इन्फोसिस। अब इसमें आपको और डिटेल में देखना है, अगर प्राइस टर्निंग आप और डिटेल में देखना चाहते हैं तो आप Ticker Tape पे देख सकते हैं, Ticker Tape पे भी अवेलेबल है। मतलब आप यहाँ पे स्टॉक की प्राइसेस भी देख सकते हैं कि कैसे स्टॉक की प्राइस मूव कर रही है प्राइस टू अर्निंग के कंपैरिजन में, ठीक है। और प्राइस टू अर्निंग कहाँ, जब स्टॉक अगर हाई पे होता है तो प्राइस टू अर्निंग कितना ट्रेड करता है, और जब स्टॉक लो पे होता है जो रेंज बनाता है उस वक्त प्राइस टू अर्निंग कितना ट्रेड करता है, मीडियन प्राइस टू अर्निंग क्या है। तो ऐसे अलग अलग टाइप के जो प्राइस टू अर्निंग है आप उनको Ticker Tape पे भी फाइंड कर सकते हैं। तो ये Ticker Tape पे आप आसानी से फाइंड कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड भी कर दिया है, वहां से जाके आप इसको देख लीजिए। अब ऐसे ही इन्फोसिस की रेंज की बात करें, जो old price to earning range निकल के आती है इन्फोसिस की, वो आती है सोलह से बीस, यानी क्रैश होने से पहले जो रेंज निकल के आती थी वो आती थी सिक्सटीन में लोअर साइड और अपर में ट्वेंटी साइड। अभी कोरोना वायरस के बाद, मतलब ये जो दो हज़ार इक्कीस में जो रेंज बनी है नई Infosys share की, सभी की बनी है, तो इसमें इन्फोसिस की जो रेंज बनी है नॉर्मल मार्केट में वो बनी है अट्ठाईस में लोअर साइड और अपर में अड़तीस, मतलब ये रेंज बन चुकी है। अब इसी रेंज में ट्रेड करेंगे शेयर। अब इसके बाद बेयर और बुल मार्केट की रेंज भी बताए तो बेयर और बुल मार्केट में जो रेंज निकल के आती है वो आती है पंद्रह से अड़तीस। अब ये जो बेयर और बुल मार्केट वाली रेंज है ये तो बहुत भयंकर क्रैश होता है किसी कारण से तो ही नजर आएगी, अदरवाइज ये नजर नहीं आएगी, मतलब इस रेंज को आप भूल जाओ। मतलब अभी आपको जो ध्यान देना है ना रेंज पे, वो आपको देना है न्यू रेंज वाले पे ही, मतलब यानी जो न्यू पी रेंज चल रही है अट्ठाईस से अड़तीस, अट्ठाईस से अड़तीस, इन्हीं रेंज पे ध्यान देना है। हर शेयर की न्यू रेंज क्या निकल के आ रही है, ये जो साल भर की रेंज देख लो आप लोअर में और अपर में, इसी रेंज पे ध्यान दोगे तो आप मोटा मोटा बीस पच्चीस परसेंट का एक्स्ट्रा मुनाफा कमा पाओगे। अब इसमें करंट पी की बात करें तो करंट पी चल रहा है थर्टी सिक्स। अब इसमें जो करंट ईपीएस चल रहा है इन्फोसिस का वो चल रहा है फोर्टी एट रुपीस का। अब जो वैल्यू निकल के आती है अभी करंट, मतलब करंट पी को करंट ईपीएस से मल्टीप्लाई करते हैं तो सत्रह सौ अट्ठाईस रुपए के आसपास वैल्यू निकल के आती है, यही वैल्यू आपको देखने को मिल जाएगी। अब F Y twenty two quarter four तक हम देखते हैं तो ईपीएस कितना हो जाएगा और जिस हिसाब से इन्फोसिस की वैल्यू कितनी हो सकती है हाई रेंज में। तो इसमें क्या होगा, जो F Y twenty two quarter four आ रहा है यहां तक ईपीएस की पॉसिबिलिटीज आ रही है फिफ्टी वन रुपीज, मतलब फिफ्टी वन रुपीज तक ईपीएस इन्फोसिस का हो जाएगा। अब जो रेंज है ट्वेंटी एट से थर्टी एट, तो इसमें मार्केट करेक्शन होता है, जो मार्केट करेक्शन होता है तो वो रेंज जो ट्वेंटी एट है, ट्वेंटी एट नहीं तो थर्टी की साइड मान लो आप कि भाई थर्टी तक तो पी आ ही जाता है और आता ही है। आप पास्ट को देखते हैं पिछले दस सालों में ऐसा ही होता है, कभी ऐसा नहीं हुआ।
बाइंग जोन जो निकल के आती है, मतलब लोअर में 28 का पी है, 28 की जगह आप 30 का मान लो, हो सकता है 30 तक आ जाए। तो 30 को 51 से मल्टीप्लाई करते हैं तो वैल्यू निकल के आती है पंद्रह सौ तीस रुपये नीचे में। ये F I twenty two, F I twenty two मतलब मार्च क्वार्टर, मतलब करीब करीब छः महीने बाद की वैल्यू बता रहा हूँ मैं आपको। छः महीने बाद भी आपको इस वैल्यू पे इन्फोसिस का शेयर मिल जाएगा जब भी मार्केट में करेक्शन आता है। तो ऐसा नहीं है कि अब छः महीने और लेट, मतलब छः महीने और आगे बढ़ गए हम तो अभी इन्फोसिस का पंद्रह सौ रुपये नहीं आएगा, ऐसा कभी भी नहीं होता। अगर मार्केट में कभी भी गिरावट आती है तो ये शेयर आपको मिलते ही हैं, आप देखते भी हैं, अगर आप पुराने हैं तो आपको पता ही है कि ऐसा होता ही है। इसके बाद हायर मार्केट की बात करते हैं, सेलिंग जोन है, मतलब 38 जो हायर पी बना रहा है तो 38 के हिसाब से जो इसकी वैल्यू निकल के आती है, 38 को 51 से मल्टीप्लाई करते हैं तो उन्नीस सौ अड़तीस रुपए। मतलब ये मान सकते हैं कि जो F I twenty two March quarter तक ई पी एस 51 का हो जाएगा। अगर 51 को बीट करता है तो वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी नो डाउट, पर जो एक्सपेक्टेड ईपीएस है कंपनी की परफॉर्मेंस या कंपनी का जो गाइडेंस है उसके अकॉर्डिंग 51 ही निकल के आती है। और ये, ये एक्चुअल में ये, ये जो कंपनीज जो गाइडेंस देती है, टारगेट देती है, वो पॉसिबिलिटीज होती भी है, मतलब 95% पॉसिबिलिटीज इनकी, मतलब ये मान सकते हैं कि बिल्कुल सही होती है, परफेक्ट होती है, ये गलत नहीं होता। और मार्केट इनको इसलिए ही रेस्पेक्ट करता है क्योंकि ये काफ़ी कंजर्वेटिव मॉडरेट ग्रोथ के स्टॉक्स होते हैं, इस वजह से। अब इसमें जो रेंज निकल के आई है वो 1530 और 1938, 1530 लोअर में, 1938 हायर में। तो मार्केट करेक्शन के दौरान आपको 1500 के आसपास शेयर मिल जाता है और बुल मार्केट में तो ये शेयर आपका करीब करीब उन्नीस सौ साढ़े उन्नीस सौ के आसपास बिक जाता है। तो ये जो डिफरेंस आ गया इन दोनों रेंज के बीच में जो डिफरेंस है वो 26% का है। तो इसमें आप अगर हायर रेट पे लेते हैं तो वहाँ पे कभी पॉसिबिलिटीज और छः महीने बाद यानी एफ आई ट्वेंटी थ्री तक या एफ आई ट्वेंटी टू आप दिसंबर क्वार्टर तक देखते हैं तो वैल्यू हो सकता है वहाँ से मार्च क्वार्टर से लेकर दिसंबर क्वार्टर तक आपका हो सकता है दस परसेंट ही रिटर्न बने। पर अगर आप मार्केट करेक्शन के दौरान अगर आप लोअर पी पे शेयर को परचेस कर लेते हैं, एक पोजिशनल ट्रेड करते हैं, तो वहाँ पे ये जो 26% का डिफरेंस है वो आपको एक्स्ट्रा मिलता है। तो ये 26% वो हो गया और आगे फ्यूचर में आपको आठ दस पंद्रह परसेंट जो भी एक्स्ट्रा मिलता है वो और प्लस कर लो, तो ये डिफरेंस होता है इसमें रिटर्न का। तो ऐसे ही जो कंजर्वेटिव स्टॉक्स होते हैं इनमें आप आराम से 30-35% रिटर्न कमा सकते हैं। हम लोग ऐसे ही कमाते हैं और आपको पता भी होगा हम टेलीग्राम चैनल पे ये सब चला ही रहे हैं और टेलीग्राम के हमारे नाम से काफ़ी फेक चैनल भी बने हुए हैं, तो आप उनके लिए सतर्क रहें, उन चैनल में ना फंसें। आपको ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल का लिंक चाहिए तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा सकते हैं या फिर यूट्यूब के अबाउट में भी हमने डाल रखा है, वहाँ ही आपको ओरिजिनल टेलीग्राम का चैनल मिलेगा, वहाँ से आप चाहे तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहाँ पे हम जो ट्रेडिंग करते हैं उसका स्क्रीनशॉट मैं आपसे शेयर भी करता हूँ। इवन हम देखते हैं जिसमें हम 50 लाख रुपए की आ, हमारा इन्वेस्टेड कैपिटल है पोजिशनल ट्रेड में, जिससे हम रोज़ ट्रेड करते हैं लगभग और बिल्कुल सेफली वर्क करते हैं, जिसमें हम अच्छा खासा मुनाफा कमा भी रहे हैं। तो आप उसको फॉलो कर सकते हैं और आप भी ईजी वे में पैसा कमा सकते हैं अगर आप पोजिशनल ट्रेड करना चाहते हैं बिल्कुल सेफली। और साथ ही में मैं आपको बता ही चुका हूँ, आप डिटेल में कोई भी इंफॉर्मेशन सर्च करना चाहते हैं, चाहे बिजनेस प्रोफाइल के बारे में हो, प्राइस टू अर्निंग हो या और भी पैरामीटर हो, वो आप Ticker Tape पे जाके देख सकते हैं। Ticker Tape पे एक एक इन्फॉर्मेशन काफ़ी ईजी टाइप से अवेलेबल है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड भी कर चुका हूं और मैं बता भी चुका हूं कि बार बार कि मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप उस लिंक से ओपन करेंगे तो आपको एक बेनिफिट भी मिलेगा। उसमें क्या बेनिफिट मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ। जब भी आप Ticker Tape ओपन करते हैं तो उसमें प्रो मतलब उसके लिए एक फ़ीस मांगी जाती है थ्री मंथ की। अगर आप मेरे डिस्क्रिप्शन से जो उस लिंक पे क्लिक करके आप ओपन करते हैं तो वहाँ पे जो आ, मतलब जो प्रो जो ती, तीन महीने का जो कॉस्ट है तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास, वो आपका फ्री हो जाएगा। वो आपसे Ticker Tape नहीं लेगा अगर आप मेरे डिस्क्रिप्शन से उस लिंक को क्लिक करके खोलते हैं। सो, आज का वीडियो बेसिकली यहीं ओवर होता है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और इसी टाइप के और वीडियोस चाहते हैं तो कमेंट करके बताएं, जरूर हम आगे और वीडियोस इस टाइप के बनाएंगे। डिस्क्लेमर है, यह वीडियो सिर्फ एक एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाया गया है और साथ ही में अगर वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.